अठारह वर्ष नीतीश जी, पंद्रह वर्ष lalu जी, पिछड़ा वर्ग को आज तक सत्ता हाथ में नहीं मिला, उसका विकास नहीं हो पाया, तो अब बिना विकल्प के तो कोई रास्ता भी नहीं बच रहा है। तौर पर बिहार में अब जो सरकार है पहले से चली आ रही, अब नई सरकार की जरूरत है। तो सवाल ये है कि आप कितना दिन उसे लालीपॉप दिखा के रखिएगा कि राजनीतिक भागीदारी जब तक नहीं मिलेगी तब तक उसका विकास नहीं हो सकता है। इसलिए अति पिछड़ा समाज के को लेके जगाने के लिए हम लोग निदान यात्रा लेके चल रहे थे
नवादा में कितनी भीड़ एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप?
कि लोग जो ठगे जा रहे हैं वही एक रास्ता खोज रहे हैं कि हमारा कैसे निदान।
जो सोशल इंजीनियरिंग की एक जगह आदिवासी, एक जगह यादव और एक जगह ब्राह्मण, उस सोशल इंजीनियरिंग को आप किस तरह से देखते हैं?
आप आकर के आम जनता पार्टी राष्ट्र को वोट करिए और देखिए आपका उत्थान होगा, कैसे आपका विकास होगा, ये देखने समझिए, क्योंकि हम उसकी लड़ाई लड़ रहे हैं।
जी।
निश्चित मुझे भरोसा है कि सभी ये अति पिछड़ा का वोट आम जनता पार्टी राष्ट्र को मिलेगा। कि पिछड़े समाज के लोग अवेयर हो गए हैं, अब उन्हें लॉलीपॉप दिखाने से काम नहीं चलने वाला है। भीड़ बहुत दिखे और वोट में नहीं बदले तो फिर उस भीड़ का कोई फायदा नहीं राजनीतिक दल के लिए।
जी जी। कोई मत जी।
तो इस ये सब अति पिछड़ा समाज का वोट वो लगातार ले रहे हैं, लेकिन अति पिछड़ा समाज को न राजनीतिक भागीदारी दे रहे हैं, न उसे शैक्षणिक आधार पर उसका अधिकार मिल रहा है, न आर्थिक आधार पर मजबूत हो रहे हैं।
लेकिन भीड़ तो दिख रही है सर। जी।
तो आखिर इसका कारण क्या है?
देखिए, अभी हमारे साथ अति पिछड़ा समाज के बड़े नेता vidyapati chandravanshi हैं और लगातार इनकी जो निदान यात्रा है वो चल रही है। पिछले बार भी हमारे चैनल के माध्यम से भी आपने देखा होगा विजुअल में कि किस तरह की भीड़ जो है वो इन्हें सुनने के लिए इकट्ठा हुई थी। लेकिन आगे क्या, आगे क्या तैयारी है vidyapati chandravanshi जी की, सीधे उनसे हम बात करते हैं। आ, सर, आ, जिस तरह से आपकी कार्यक्रमों में भीड़ जुट रही है, तो क्या ये एक कार्यक्रम में भीड़ जुटना और उसके बाद जब वन टू वन आपकी बात होती होगी, जो आपके कार्यकर्ता होंगे, जो आपको सुनने के लिए जनता आती होगी, क्या लग रहा है, माहौल क्या जा रहा है और आगे का आपका क्या कार्यक्रम?
देखिए, सबसे तो पहले ये बता दें कि यह निदान यात्रा हम लोगों का 24 दिसंबर 2023 से कर्पूरी ग्राम से शुरू हुआ है। कर्पूरी जयंती के अवसर पर ये चला है और बिहार के कई जिलों में होते हुए 25 दिसंबर को ये नवादा में टाउन हॉल में यह कार्यक्रम एक सभा रखा गया है जिसमें होगा।
जी। हम्म, हम्म,
और दूसरा सवाल यह है जो आपने कहा कि यह आप समझना चाहते हैं और जनता को बताना चाहते हैं।
जी। जी।
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि भीड़ जो दिखता है, भीड़ को वोट में बदलना ये महत्वपूर्ण है।
हम्म, जी।
मान लीजिए भीड़ भीड़ बहुत दिखे और वोट में नहीं बदले तो फिर उस भीड़ का कोई फायदा नहीं है राजनीतिक दल के लिए।
जी। जी, जी। कोई मत जी।
तो इस ये सब जी, तो राजनीतिक दल के लिए जब वो वोट में बदलेगा तब वो उसका लाभ राजनीतिक दल को होता है।
लेकिन भीड़ तो दिख रही है सर। जी। हम्म।
तो मेरा ये कहना है कि हम लोग जिस समाज की राजनीति कर रहे हैं और वो समाज की राजनीति इसलिए भी कर रहे हैं क्योंकि वह समाज आज सबसे बड़ा वोट बैंक अभी जातिगत जनगणना में निकला भी है, 36% वोट बिहार में ये बता रहा है, और इसी तरह पूरे देश में ये अति पिछड़ा समाज है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
तो ये समझने का बात है कि जो अति पिछड़ा समाज यदि इतनी संख्या में है, इसका इतना प्रतिशत है, और बिहार की राजनीति में ये दावा किया जाता है कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, तो फिर ये ईमानदारी है कहाँ?
हम्म। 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 जी। हाँ।
सामाजिक न्याय की बात करने वाले सामाजिक न्याय कर कहाँ रहे हैं?
हम्म।
तो इन सब बिंदुओं को जब हम लोगों ने खंगाला है तो हमने देखा क्या कि यह सिर्फ एक कहावत बन गया है, दिखावा है दलों के लिए, और अति पिछड़ा समाज का वोट वो लगातार ले रहे हैं, लेकिन अति पिछड़ा समाज को न राजनीतिक भागीदारी दे रहे हैं, न उसे शैक्षणिक आधार पर उसका अधिकार मिल रहा है, न आर्थिक आधार पर मजबूत हो रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो आखिर इसका कारण क्या है?
हम्म। हम्म।
तो इन सभी बिंदुओं पर हमने देखा तो इसका एक कारण, सबसे बड़ा मुख्य कारण यह है कि राजनीतिक भागीदारी जब तक नहीं मिलेगी तब तक उसका विकास नहीं हो सकता है।
हम्म। हम्म।
इसलिए अति पिछड़ा समाज के को लेके जगाने के लिए हम लोग निदान यात्रा लेके चल रहे थे, और लगातार इसका लाभ जो है कि समाज के लोग समझ रहे हैं कि ये हो क्या रहा है।
हम्म। हम्म।
हम लोग उन्हें बता रहे हैं कि हो क्या रहा है और आपको कैसे जो है आप ठगे जा रहे हैं और आपको करना क्या होगा।
हम्म।
तो उन वो हम लोग से जानना चाहते हैं कि हम लोग को क्या करना हो। तब हम लोग बताते हैं आप लोग को सिर्फ एक जगह वोट देना है।
हम्म।
आप लोग यदि जाति में जैसे 126-27 जाति कहते हैं कि अति पिछड़ा में है, तो उस जातियों को एक जगह आकर के वोट करना होगा।
हम्म।
और यह नहीं कि वह जीत रहा है या नहीं जीत रहा है, क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, उन्हें आप आकर के आम जनता पार्टी राष्ट्र को वोट करिए और देखिए आपका जो है आपके को कैसे आपका उत्थान होगा, कैसे आपका विकास होगा, ये देखने समझिए, क्योंकि हम उसकी लड़ाई लड़ रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी।
तो यही सब विषय है, इसी को लेकर के हम लोग आगे चल रहे हैं और दिन प्रतिदिन भीड़ जो है निश्चित है, देखने के लिए तो आ रही है।
हम्म।
तो अब देखना है कि समाज के लोग तो काफ़ी अवेयर हुए हैं अब, और जो शिक्षित वर्ग है इसमें और युवा जो शिक्षित है वो सबसे ज़्यादा आकर्षित है पार्टी के प्रति, और वो निश्चित मुझे भरोसा है कि सभी ये अति पिछड़ा का वोट आम जनता पार्टी राष्ट्र को मिलेगा।
हम्म। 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 नवादा में कितनी भीड़ एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप?
देखिए, नवादा लोकसभा का ये क्षेत्र है और उस लोकसभा क्षेत्र के लिए यह निदान यात्रा के तहत ये सभा है, तो वो टाउन हॉल में है।
हम्म। हम्म।
तो अब सवाल यह है कि वहाँ पर के जो अति पिछड़ा समाज हैं, उस समाज के अलावे जो मेरा नारा है कि जाति पर मत करना मतदान, सारी समस्याओं का यही निदान, इसके से भी लोग प्रभावित हैं। और संख्या, हम संख्या अभी पहले कैसे बताएं, वो तो समय आएगा तो देखने के लिए है कि कहीं तो संख्या कम होती नहीं है, क्योंकि लोग जो ठगे जा रहे हैं वही एक रास्ता खोज रहे हैं कि हमारा कैसे निदान हो।
अच्छा, जब लोग ऑफ द रिकॉर्ड आपसे बात करते होंगे कार्यक्रम के बाद, तो क्या ये भी कहते हैं कि, कि नहीं जो आप जो कह रहे हैं वो सही कह रहे हैं और एक अलग से विकल्प अब चाहिए जिसकी बात आप विद्यापति चंद्रवंशी कर रहे हैं?
देखिए, यह विकल्प की बात जहाँ तक है, क्योंकि 18 वर्ष नीतीश जी, 15 वर्ष लालू जी और इस वर्ग का के द्वारा जो राजनीति हुई बिहार में, जो पिछड़ा वर्ग था, तो पिछड़ा तो अति पिछड़ा वर्ग को आज तक सत्ता हाथ में नहीं मिला, उसका विकास नहीं हो पाया, तो अब बिना विकल्प के बिना विकल्प के तो कोई रास्ता भी नहीं बच रहा है। इसलिए समाज आज इस बात के लिए एकदम तैयार है कि निश्चित तौर पर बिहार में अब जो सरकार है पहले से चली आ रही, अब नई सरकार की जरूरत है जो समाज सभी को न्याय दिला सके और उसका हक दिला सके।
जी, एक सवाल ये भी है सर कि जो बीजेपी ने, आपने देखा होगा कि पांच राज्यों में चुनाव हुए हैं और तीन राज्यों में जो हिंदी बेल्ट का क्षेत्र है उसमें प्रचंड जीत हासिल की, लेकिन जो एक्सपेरिमेंट किया, बड़े-बड़े धुरंधरों को बैठा दिया गया और जो सोशल इंजीनियरिंग की, एक जगह आदिवासी, एक जगह यादव और एक जगह ब्राह्मण, उस सोशल इंजीनियरिंग को आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का जो ये आप देख रहे हैं, तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा हमेशा हिंदुत्व का एजेंडा रहा है। और आखिर भारतीय जनता पार्टी जब अपने एजेंडे से हट करके जब जातीय आधार पर चलती है, जैसे आपने बिहार में अभी देखा कि एक यादव जाति का एक सम्मेलन हुआ था यहाँ, जी जी जी, तो हुआ था एक सम्मेलन, तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी निश्चित अपने ट्रैक को बदलते हुए दिख रही है।
हम्म, नित्यानंद राय ने करवाया था।
अब सवाल यह उठता है कि हिंदुत्व का, क्योंकि हिंदुत्व के मुद्दे में एक जो दरार है वो आया है, क्योंकि जो बैकवर्ड समाज के हिंदू हैं वो कहीं ना कहीं अपने अधिकार की मांग भारतीय जनता पार्टी के लोगों से कर रहे हैं, और जो सवर्ण समाज के हिंदू हैं वो तो उनको लाभ तो आज तक मिल चुका, दस प्रतिशत आरक्षण देने की भी बात हुई तो सवर्ण समाज को दस प्रतिशत आरक्षण मिला, जिसके लिए आम जनता पार्टी भी इसकी हिमायती थी। लेकिन यहाँ पर जो पिछड़ा हुआ जो बैकवर्ड समाज के हिंदू हैं वो अब अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, तो ये तो करना होगा, इसके सिवा तो कोई रास्ता है नहीं। इसलिए यदि बैकवर्ड समाज के जो हिंदू हैं उन्हें उसका अधिकार नहीं मिलेगा तो फिर सरकार को मुश्किल होगी अपने वोट बैंक को इकट्ठा करने में।
तो आपको क्या लगता है कि अब ये तमाम पार्टियां समझ गई हैं कि अब पिछड़ों, अति पिछड़ों का जो शोषण है वो नहीं चलेगा, आप बरगला नहीं सकते हैं, उनको हक देना होगा, उचित हक देना होगा।
देखिए, जब तक समाज अवेयर नहीं होता है, सजग नहीं होता है, क्योंकि आप देखिए कि आबादी किसकी ज़्यादा है, यदि आबादी पिछड़ों की ज़्यादा है, अति पिछड़ों की ज़्यादा है, अनुसूचित जाति और जनजाति मिला के जो ये पिछड़ा वर्ग है, जो शोषित और दलित वर्ग है, ये वर्ग की संख्या ज़्यादा है, इसके वोटर ज़्यादा हैं, तो सवाल ये है कि आप कितना दिन उसे लॉलीपॉप दिखा के रखिएगा। उसे आपको आज वो पढ़े पढ़ रहे हैं, शिक्षित हो रहे हैं, अवेयर हो रहे हैं, और राजनीतिक दल, जो राजनीतिक दल आप देखते थे पहले कि, कि नेशनल पार्टियां होती थी, आज क्षेत्रीय दल बने हैं, तो आप ज़्यादातर देखेंगे कि क्षेत्रीय दल जो है पिछड़े समाज के लोगों ने बनाया है, तो वो अपने अधिकार की मांग दल बना के कर रहे हैं। तो मेरा ये कहना है कि निश्चित यह मानना होगा कि पिछड़े समाज के लोग अवेयर हो गए हैं, अब उन्हें लॉलीपॉप दिखाने से काम नहीं चलने वाला है। और इसलिए आप देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी भी कहीं सोशल इंजीनियरिंग में इन सब फार्मूलों को बैठा रही है, जिससे कि उनका जो वोट बैंक है वो नहीं खिसके।
तो हमारे साथ देखिए विद्यापति चंद्रवंशी थे, जिनका साफ कहना है भीड़ जुट रही है, रिस्पांस भी मिल रहा है और ये कहीं ना कहीं जिस तरह से तमाम जो दल हैं उनका झुकाव बढ़ रहा है, ये साफ संदेश देता है कि आप हकमारी नहीं कर सकते हैं। और इनका भी साफ कहना है कि अगर हकमारी होगी तो ये किसी के साथ गठबंधन नहीं करेंगे, ये अपने समाज के लिए खड़ा रहेंगे और जो हक देगा इनके समाज को उसी के साथ गठबंधन होगा।